Hello guys, my name is Nisha Saini and welcome to Literary Heart. So guys, आज की हमारी पोएम का नाम है Shaper Shaped और ये जो पोएम है यह हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय की लिखी हुई एक बहुत ही ब्यूटीफुल पोएम है। सो गाइज, जो हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय हैं वह एक बंगाली राइटर हैं, वह एक म्यूजिशियन भी हैं, एक बहुत ही फेमस एक्टर भी थे, फिलोसोफर भी थे और उनके बारे में जो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट था वो ये था कि एक इंडियन पोइट हैं, एक बहुत ही फेमस इंडियन पोइट हैं जिनका नाम है सरोजनी नायडू। सो, आज के हमारे जो पोइट हैं चट्टोपाध्याय जी, यह सरोजनी नायडू के ब्रदर हैं। सो गाइज, अब मैं आपको पोएम की तरफ लेकर चलती हूँ कि आज की जो हमारी पोएम थी उसका जो मेन आइडिया था वो इस आइडिया को रिप्रेजेंट करती है या फिर वो इस आइडिया के साथ डील करती है कि किस तरह नॉलेज मिलने के बाद या फिर ज्ञान की प्राप्ति होने पर जो ह्यूमन बीइंग है या वो जो ह्यूमन बीइंग है वो सेल्फ ऑब्जेशन को छोड़कर अपने आप को भगवान के चरणों में सरेंडर कर देते हैं, या किस तरह जो ह्यूमन बीइंग है वो सेल्फ रियलाइजेशन होने पर अपने आप को भगवान के चरणों में समर्पित कर देते हैं। और गाइज, आज की जो पोएम है यह हमें एक मैसेज भी देती है और वो मैसेज है कि किस कि जो ह्यूमन बीइंग्स हैं उन्हें अपने अहंकार को या अपने प्राइड को छोड़कर आदरपूर्वक भगवान के दिए गए रोल्स को एक आज्ञाकारी सर्वेंट की तरह निभाना चाहिए। यही मैसेज आज की हमारी पोएम देती है। So guys, without wasting the time let's start with the poem. So हमारी जो पोएम है उसमें टोटल फोर स्टांजाज हैं। सो गाइज, फर्स्ट स्टांजा से हम शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टांजा में जो पोएट हैं, पोएट कह रहे हैं कि in days gone by, in days gone by, gone by का मतलब है बीत गए हैं, डेज मीन्स दिन, कि वो दिन जो बीत चुके हैं। I used to be, used to be का मतलब है कि मैं हुआ करता था। अ पॉटर, पॉटर का मतलब होता है कुम्हार, कि वो दिन जो बीत गए हैं उनमें मैं एक कुम्हार हुआ करता था। हु, कुम्हार I think सबको पता होगा, कुम्हार उनको बोलते हैं, पॉटर उनको बोलते हैं जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं। आगे है कि who would feel, जो कि महसूस किया करता था। यहाँ पर हु किसके लिए यूज़ किया गया है, पॉटर के लिए, कि मैं एक पॉटर हुआ करता था जो कि फील करता था his fingers mould, mould का मतलब होता है शेप देना। The yielding, yielding का मतलब होता है फ्लेक्सिबल, क्ले होता है मिट्टी। टू पैटर्न्स, पैटर्न्स होता है डिज़ाइन, नए नए आकार। ऑन his wheel, wheel होता है चकला, जिस पर जो कुम्हार है वो मिट्टी के बर्तन बनाता है। तो इस लाइंस में या इन लाइंस में जो पोइट है वो कहता है कि वो दिन बीत चुके हैं जब मैं एक कुम्हार हुआ करता था। Who would feel, जो फील किया करता था अपनी फिंगर्स के ऊपर मॉल, मॉल का मतलब होता है शेप्स, the yielding clay मतलब कि फ्लेक्सिबल मिट्टी की शेप्स को अपने उंगलियों पर फील किया करता था। To patterns on the wheel, उस समय जब वह उन्हें अपने चकले के ऊपर या फिर अपने व्हील के ऊपर नए नए पैटर्न्स में या फिर नए नए आकार में ढालता था, मिट्टी को नए नए आकार में ढालता था। कहने का मतलब यही हुआ कि जब वो अपने चकले के ऊपर, अपने व्हील के ऊपर जो फ्लेक्सिबल क्ले थी, जो फ्लेक्सिबल मिट्टी थी, उसको नए नए पैटर्न्स में, नए नए डिजाइन्स में शेप देता था, तो उस समय वह उस मिट्टी के शेप्स को, उस मिट्टी के जो डिज़ाइन थे उनको अपनी उंगलियों पर फील किया करता था। सो गाइज आगे है बट now, कहता बट अब, थ्रू विजडम, थ्रू मीन्स के द्वारा, विजडम होता है बुद्धि, ज्ञान। Lately won, lately means recently, won means जो जीता गया है या फिर जो मिला है। मतलब क्या हुआ इस लाइन का, परंतु अब नई मिली हुई या रिसेंटली मिले हुए ज्ञान के द्वारा या रिसेंटली प्राप्त किए गए ज्ञान के द्वारा that pride has gone away, वो जो मेरा प्राइड था, वो मेरा जो अहंकार था, हैज़ गोन अवे, वो जा चुका है या वो ख़त्म हो चुका है। I have ceased to be a poet, potter. Ceased का मतलब होता है स्टॉप करना या बंद करना। I have ceased, मैंने बंद कर दिया है, टू बी the Potter, मैंने एक कुम्हार बनना अब बंद कर दिया है। I have learned, I have learn का मतलब है मैं सीख चुका हूँ, to be the clay, clay होता है मिट्टी, कि मैंने अब एक पोटर बनना छोड़ दिया है, अब मैं एक कुम्हार, अब मैं एक मिट्टी बनना सीख गया हूँ। मैं सीख गया हूँ कि किस तरह मुझे अपने आप को दूसरों के अकॉर्डिंग ढालना चाहिए, किस तरह दूसरों की सुविधा के अनुसार आ, काम करना चाहिए, तो मैंने वो चीज़ अब सीख चुका हूँ। सो गाइज नेक्स्ट जो हमारा स्टांजा है, नेक्स्ट स्टांजा में जो पोइट हैं वो क्या कहते हैं कि in other days I use to be a poet. In other days, other days का मतलब है कि दूसरे दिनों में, मतलब कि उन दिनों की बात की गई है जो दिन अब बीत चुके हैं, मतलब कि पहले के दिन। कि in other days I use to be, मैं हुआ करता था, अ पोइट मीन्स एक कवि, कि पहले के दिनों में मैं एक कवि हुआ करता था। Through whose pen, through means के द्वारा, हुज मीन्स जिसके, पेन मीन्स कलम, जिसकी कलम के द्वारा innumerable songs would come. Innumerable का मतलब होता है अनगिनत या फिर काउंटलेस, सॉन्ग्स मीन्स गाने, वुड कम मीन्स आया करते थे, या फिर जिसकी कलम के द्वारा अनगिनत सॉन्ग्स लिखे जाते थे। To win the heart of man, to win means जीतने के लिए, हार्ट्स मीन्स दिल, ऑफ मैन मीन्स व्यक्तियों के, मतलब कि पहले के दिनों में मैं एक कवि हुआ करता था जिसकी कलम के द्वारा अनगिनत जो गीत थे वो लिखे जाते थे और वो जो गीत थे वह दूसरे लोगों का दिल जीत लिया करते थे।
आगे जो पोइट हैं वो कह रहे हैं कि बट now but now परंतु अब थ्रू न्यू गॉट नॉलेज नए मिले हुए ज्ञान के द्वारा, नए मिले हुए ज्ञान के माध्यम से which I had not had so long which I had not जो मेरे पास नहीं था। हैड सो लॉन्ग मीन्स बहुत समय पहले से। मतलब कि अब नए मिले हुए ज्ञान के द्वारा वह ज्ञान जो मेरे पास काफ़ी समय से नहीं था या वह ज्ञान जो मुझे अभी नया नया मिला है उस ज्ञान के माध्यम से I have ceased to be the poet मैंने सीज्ड का मतलब होता है स्टॉप करना, बंद करना, कि मैंने अब एक पोइट बनना या फिर मैंने एक पोइट होना बंद कर दिया है। I have learn to be the song तो अब मैं सीख चुका हूँ टू बी द सॉन्ग अब मैं एक सॉन्ग बनना सीख चुका हूँ। मैं अब सॉन्ग बन चुका हूँ, वो सॉन्ग जो हज़ारों लोगों के दिलों को जीत लिया करता था। अब मैंने पोइट ना होकर मैं एक सॉन्ग बन चुका हूँ जो दूसरे लोगों के दिलों को आसानी से जीत लेता है। सो गाइज़ थर्ड जो हमारा स्टांजा है थर्ड स्टांजा में जो पोइट हैं, वो क्या कह रहे हैं? I was I was fashioner of swords I was fashioner fashioner का मतलब होता है मेकर बनाने वाला। ऑफ़ स्वॉर्ड स्वॉर्ड्स होता है तलवार। कि I was a fashioner of sword कि मैं तलवार बनाने वाला हुआ करता था। In days in days means उन दिनों में। That now are gone जो अब जा चुके हैं। कि जो दिन अब जा चुके हैं, उन दिनों में मैं एक तलवार बनाने वाला हुआ करता था या मैं स्वॉर्ड मेकर हुआ करता था। विच विच मीन विच यहाँ पर यूज़ किया गया है स्वॉर्ड के लिए, तलवार के लिए यहाँ पर यूज़ किया गया है which which on a hundred battle fields hundred means सैकड़ों बैटल फील्ड्स मीन्स युद्ध के मैदानों में। ग्लिटर्ड ग्लिटर्ड का मतलब होता है चमकना एंड ग्लीम्ड ग्लीम्ड का मतलब होता है जगमगाना। एंड शोन शोन का मतलब भी अगेन होता है चमकना, जो कि मतलब मैं एक तलवार मेकर हुआ करता था, तलवार बनाने वाला हुआ करता था, वह तलवार जो सैकड़ों बैटल फ़ील्ड में चमका करती थी या जगमगाती थी। आगे है but now I am brimming with the silence of the Lord मतलब क्या हुआ कि बट now कहते परंतु अब I am brimming brimming का मतलब होता है ओवरफ्लो या फिर भरना। कि अब मैं भर चुका हूँ विद the silence silence होता है शांति ऑफ़ the Lord means भगवान की। मतलब कि परंतु अब मैं भगवान के द्वारा दी गई शांति से भर चुका हूँ या भगवान के द्वारा दी गई जो चुप्पी है उससे मैं अब भर चुका हूँ, मुझे अब ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। आगे वो कहते हैं कि I have ceased to be the sword maker ceased का मतलब होता है स्टॉप करना या बंद करना, कि अब मैंने एक स्वॉर्ड मेकर बनना या स्वॉर्ड मेकर होना बंद कर दिया है, मैंने अब तलवार बनाना बंद कर दिया है। I have learn to be the sword मैं एक मैं सीख चुका हूँ टू बी the sword, मैं अब तलवार बनना सीख चुका हूँ। मैं सीख चुका हूँ कि किस तरह युद्ध के मैदान में या फिर किस तरह अपनी ये जो हमारी आम ज़िंदगी है, अपनी जो रेगुलर लाइफ है, इसमें किस तरह से अपने आप को चमकाया जाए, किस तरह से अपने आप को जगमगाया जाए इस दुनिया में, मैं अब ये चीज़ सीख चुका हूँ। सो गाइज हमारा जो लास्ट स्टांजा है, लास्ट स्टांजा में जो पोइट हैं वो क्या कहते हैं कि in bygone days, in bygone days का मतलब है कि वो दिन जो अब जा चुके हैं उन दिनों में I use to be a dreamer, मैं एक ड्रीमर हुआ करता था। ड्रीमर उस पर्सन को बोलते हैं जो हमेशा सपने देखता है कि मैं जो दिन बीत चुके हैं उनमें मैं सपने देखा करता था या मैं एक ड्रीमर हुआ करता था। Who would hurl, hurl का मतलब होता है उछालना या फिर चिल्लाना, जो कि उछाला करता था। On every side, on every side में हर तरफ। एंड इंसोलेंस, इंसोलेंस होता है बदतमीजी या फिर जिसको हम गुस्ताखी भी बोल सकते हैं। मतलब कि मैं एक ड्रीमर हुआ करता था जो हर तरह, हर तरफ गुस्ताखी को बिखेरा करता था, हर तरफ बदतमीजी को फैलाया करता था। A dreamer, sorry, insolence of, of emerald and pearl. Emerald, emerald and pearl होते हैं गाइस प्रीशियस स्टोन्स, जैसे हमारे जो, जिनको हम स्टोन्स, जैसे कि हमारे हीरे मोती जिनको हम बोलते हैं, उनकी यहाँ पर बात की गई है कि पहले के टाइम में मैं एक ड्रीमर हुआ करता था जो चारों तरफ गुस्ताखी बिखेरता था, या फिर मैं एक ऐसा पर्सन हुआ करता था बहुत एक जो इमराल्ड और पर्ल का मतलब यहाँ पर है कि प्रीशियस स्टोन। प्रीशियस स्टोन यहाँ पर किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं कि वह चारों तरफ अपने अमीरी का दिखावा करता था, वह हर तरफ शो ऑफ करता था किस चीज़ का, अपने एमराल्ड एंड पर्ल, अपने जो प्रीशियस स्टोन थे, अपने जो हीरे जवाहरात थे, मतलब कि अपनी जो अमीरी थी उसका मैं चारों तरफ दिखावा किया करता था उन दिनों में जो अब बीत चुके हैं। पर आगे की लाइंस में जो पोइट हैं वो कहते हैं कि but now I am kneeling, कि परंतु अब I am kneeling, I am kneeling का मतलब होता है घुटने टेकना, कि परंतु अब मैं घुटने टेकता हूँ at the feet of the supreme, at the feet, feet होता है चरणों में, ऑफ the supreme, supreme का मतलब है भगवान, ऑल माइटी जो है उनके चरणों में। मतलब कि यहाँ पर जो पोइट हैं वो कहते हैं कि जो परंतु अब मैं अपने घुटने टेक चुका हूँ भगवान के चरणों में, अब मैं भगवान के चरणों में अपने घुटने टेक चुका हूँ। I have ceased, मैंने बंद कर दिया है, टू बी द ड्रीमर, मैंने ड्रीमर बनना अब बंद कर दिया है। I have learned, मैं सीख चुका हूँ, टू बी द ड्रीम, मैं अब एक सपना बनना सीख चुका हूँ। मैंने ड्रीमर बनना बंद कर दिया है, पर मैं क्या सीख चुका हूँ कि कैसे किसी का ड्रीम बना जाता है, कैसे सपना बनना है, मैं वो चीज़ सीख चुका हूँ।
So guys, I think uh, you understand the poem well. I think it's very easy poem and I don't think you face any difficulty in it, but in case if you find any difficulty, if you find any doubt regarding the poem, you can ask me in the comment section below. And guys, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for watching the video guys.